आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि किस तरीके से मुझे P1 मिला। तो एक बहुत ही Static Website थी, सिंपल सा पेज था, बस उसमें एक ही फंक्शनैलिटी थी कि फ़ोन नंबर डाल के और सबमिट बटन था, ठीक है। तो सारा खेल यहीं से शुरू हुआ था। तो उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे Js Files होती हैं, हम लोग उसमें से सेंसिटिव पैरामीटर्स निकालने के लिए जैसे कि पासवर्ड, टोकन API की js miner का इस्तेमाल करते हैं। burp suite का एक्सटेंशन है ये। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि मुझे भी एक access key मिली, लेकिन वो js miner की मदद से नहीं मिली। मतलब js miner यहाँ पे फेल हो गया, और वो क्यों हो गया वो अभी हम आगे देखेंगे। तो ये जो मिला मुझे मिला js link finder की मदद से। तो आइए देखते हैं क्या था प्रोसेस। तो यहाँ पे जैसे मेरे पास कॉल बैक का ऑप्शन था, मैंने यहाँ पे फ़ोन नंबर डाला और जैसे ही सबमिट पर क्लिक किया तो मैंने देखा कि जो js link finder है उसकी लॉग में एक URL आ गया। देख सकते हो एक API lead squared की है और इसमें आपको दिख रहा होगा ये एक access key है प्लेन टेक्स्ट में और एक सीक्रेट की है। तो अब ये वाली चीज़ मुझे js miner में क्यों नहीं मिली, क्योंकि js miner जो है अभी जो है मतलब शायद आखिरी बार दो साल पहले अपडेट हुआ था गिटहब पे, तो उसमें अभी तक ऐसी फंक्शनैलिटी नहीं है जो कि URLs के अंदर पैरामीटर्स को पार्स कर सके। अब देखो ये जब मैंने मैनुअल कॉल करी है जावास्क्रिप्ट, तो यहाँ पे मुझे ये एक URL दिख गया। तो js miner में अभी तक ऐसी फंक्शनैलिटी नहीं है जो कि URLs के अंदर पैरामीटर्स को पा, पार्स करे। तो आपको एक ही टूल पर डिपेंडेंट नहीं रहना है, एक ही एक्सटेंशन पर। तो अब मुझे पता लग गया था कि ये लीड स्क्वाड कुछ ना कुछ सर्विस होगी, तो उसकी डॉक्यूमेंटेशन मुझे मिल गई। अभी आप सिंपल सा समझें कि लीड स्क्वाड की मदद से आप पूरी ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज कर सकते हैं, मतलब यूज़र्स को क्रिएट करना, उनके लिए कोई ग्रुप क्रिएट करना, एक्टिविटी मैनेज करना, ये आप देख सकते हैं। तो POC के लिए मैंने क्या करा कि सिंपल सा यूज़र मैनेजमेंट पे गया और कुछ एंड पॉइंट थे उनको कॉल करके देख लिया डायरेक्टली। तो मुझे ये पता लगा कि जो ये access key और सीक्रेट की है ये एडमिनिस्ट्रेटर को दी गई है, मतलब जो रोल है वो एडमिन का है। तो हाईएस्ट प्रिविलेजेस थे हमारे पास, हम किसी का भी यूज़र का रोल चेंज कर सकते थे या फिर यूज़र ऐड या डिलीट कर सकते थे। तो अब देखो मैंने POC के लिए क्या करके दिखा दिया कि एक टेम्पलेट बना के दिखा दी उन्हें, ठीक है, ये सक्सेस आ गया, और एक में यूज़र ग्रुप क्रिएट करके दिखा दिया। तो बस यही था इस वीडियो में, और इस वीडियो का उद्देश्य यही था कि आप js miner पे डिपेंडेंट ना रहें, लिंक फाइंडर के लॉग को भी चेक करते रहें ताकि आपको जो URL हैं वो भी दिखें। तो मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।